गुड आफ्टरनून बच्चों, आज जूलॉजी की पहली क्लास ले रहे हैं हम। <clears throat> जैसा आपको सिलेबस के बारे में पता है, <clears throat> सिलेबस तो हालांकि बॉटनी वाले सर ने भी डिस्कस किया था। तो जूलॉजी में सबसे पहले यहाँ पर this one is all animal, they are divided into two parts. One here is invertebrate, अकशेरुकी कहते हैं इनवर्टिब्रेट, और सेकंड होते हैं बच्चों वर्टिब्रेट, कशेरुकी। बेसिक जूलॉजी से शुरू करना है बच्चों, हालांकि सिलेबस में आपके बीच में मेंशन है इनवर्टिब्रेट एंड वर्टिब्रेट, लेकिन सबसे पहले ये इनवर्टिब्रेट और वर्टिब्रेट स्टार्ट करने के बाद, क्योंकि इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल आगे रनिंग मैटर में आते हैं, तो सबसे पहले invertebrate here is having no vertebral column, no vertebral column, इसमें कशेरुक दंड अनुपस्थित होता है। और वर्टिब्रेट में this one is backbone present, backbone उपस्थित होती है, बैकबोन प्रेजेंट। दो ब्रॉड कैटेगरी एनिमल की डाली गई, जिसमें बैकबोन एब्सेंट होती है और जिसमें बैकबोन प्रेजेंट होती है। इनवर्टिब्रेट का दूसरा नाम इसको कहते हैं बच्चों नॉन कॉर्डेटा, जिसमें कॉर्डेट नहीं है, और इसको कहते हैं बच्चों कॉर्डेटा। मीन्स बैकबोन प्रेजेंट या वर्टिब्रल कॉलम, दूसरा नाम this one is vertebral column present, vertebral column present होती है। तो ये दो मेन चीज वर्ड है। अब सारे इनवर्टिब्रेट्स को, all invertebrates they are divided here is nine phylum, सारे अकशेरुकी को नौ फाइलम में बांटा गया है, और फिर वर्टिब्रेट को एक ही फाइलम, यहां पर फाइलम वर्टिब्रेटा होता है या फाइलम कॉर्डेटा होता है। नौ फाइलम जो इनवर्टिब्रेट के हैं, बहुत से बच्चों ने पढ़ा होगा। सपोज यहां पर फर्स्ट है protozoa, primitive animal, unicellular animal, microscopic animal. ये एनिमल माइक्रोस्कोप से ही देखे जाते हैं, नेक्ड आई से नहीं देखे जाते हैं। जैसे इसके एग्जाम्पल आपने देखे होंगे, here is Euglena, this one is Paramecium, Euglena, Paramecium, here is amoeba. और सारे एंडोपैरासाइट जैसे ट्रिप्नोसोमा हो गया, लेस्मानिया हो गया, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, सब ये प्रोटोजोआ में आते हैं। प्रोटोजोआ प्रिमिटिव एनिमल है, यूनिसेलुलर एनिमल है, माइक्रोस्कोपिक एनिमल है। सबसे पहला फाइलम प्रोटोजोआ होता है नाइन फाइलम में से। दूसरा फाइलम यहाँ पर पोरीफेरा, पोरीफेरा, पोर माने ऑस्टिया, फेरा माने bearing, pore bearing animal, common name इनका कहा जाता है बच्चों स्पंज, इनको कॉमनली स्पंज कहते हैं। और स्पंज में यहाँ पर सपोज यहाँ पर हो गया साइकन, ल्यूकोसोलिनिया, दो तीन एग्जाम्पल होते हैं। पूरे शरीर पर पोर होते हैं, पोर को ऑस्टिया कहते हैं। उन्हीं ऑस्टिया के द्वारा पानी शरीर के अंदर एंटर करता है। इस टाइप से सेसाइल एनिमल है, किसी सतह से चिपके रहते हैं, साइलेंड्रिकल एनिमल है। यहाँ पर पोर होते हैं, पोर को ऑस्टिया कहते हैं। पोर के द्वारा वाटर इंटर करता है, इसके अंदर की कैविटी को कहते हैं स्पंज के बेस पर spongocoel. And then water comes out by osculum, osculum के द्वारा बाहर आता है। ये एक बनाता है बच्चों कैनाल सिस्टम। दो वाटर से रिलेटेड सिस्टम आपके सिलेबस में है बच्चों, एक स्पंज में कैनाल सिस्टम और एक इकाइनोडर्मेटा में water vascular system. Water vascular system and canal system दोनों वाटर से रिलेटेड है। पानी शरीर के अंदर जाता है, किसी न किसी पर्पज में काम आता है। यहाँ पर तो पानी बहुत इंपॉर्टेंट है। पानी के संग जो भी फूड होता है वो सब एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, उसमें घुली ऑक्सीजन ले ली जाती है। अगर यहाँ पर इस पानी में स्पर्म होते हैं तो यहाँ पर ले लिए जाते हैं, जिससे फर्टिलाइजेशन हो जाता है। थर्ड फाइलम यहाँ पर होता है बच्चों, third, this one is called Coelenterata, C O E L E N T E R A T A, Coelenterata. दूसरा नाम बहुत ही कॉमन नाम on the base of cnidoblast cell. इन जंतुओं के शरीर में जैसे यहाँ पर हाइड्रा हो गया, यह हाइपोस्टोम होता है, this one is tentacle, hypostome mouth हो गया। यहाँ पर ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान मिलता है बच्चों, थैले की तरह संरचना है, माउथ से ही ये फीडिंग करता है, माउथ से ही अनडाइजेस्टेड प्रोडक्ट को बाहर करता है, आगे बंद थैले के समान संरचना है, इसलिए इसको ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान कहते हैं। ये सीलेंटेट में मिलता है और इसके स्पंज, अ, टेंटिकल्स में here is special type of cell, cnidoblast, nematocyst cell are present. डंक वाली कोशिकाएं, स्टिंगिंग सेल पाई जाती हैं। तो स्टिंगिंग सेल एनिमल किंगडम में केवल इसी फाइलम में मिलती हैं और इस फाइलम के बेस पर सीलेंटेटा को निडेरिया भी कहते हैं, C N I D A R I A, Cnidaria भी कहा जाता है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल यहाँ पर हाइड्रा हो गया, दिस वन इज ओबिलिया हो गया, ऑरिलिया हो गया। कोई भी वर्ड, हर वर्ड बच्चों आपको समझना है। ऑरिलिया कॉमन नाम जेलीफिश कहते हैं। Hydra, this one is marine, sorry aquatic animal, एकमात्र ऐसा एनिमल है जो फ्रेश वाटर में मिलता है, बाकी सारे सिलेंटेट मैराइन वाटर में मिलते हैं। ऐसे पोरीफेरा में भी सभी स्पंज मैराइन वाटर में मिलते हैं, कुछ, कुछ ही स्पंज फ्रेश वाटर में मिलते हैं। जैसे फ्रेश वाटर स्पंज स्पंजिला हो गया, वो केवल फ्रेश वाटर में मिलता है। Fourth phylum, this one is Platyhelminthes, P L A T Y, Platyhelminthes, flat worm कहते हैं। These are phylum of flat worm.
चाहे इसमें लिवर फ्लूक को देख लें, चाहे टीनिया सोलियम को देख लें, चाहे प्लेनेरिया को देख लें, सब के सब लीफ लाइक एनिमल है, चपटे कृमि। इसलिए तो प्लेटी फ्लैट वर्म कहा गया। अब यहां पर इसका बेस्ट एग्जांपल हो गया Taenia. This one is Taenia, endoparasitic animal है, डाइजेनेटिक एनिमल है, life cycle complete in two host, primary host man and secondary host pig. और यहां पर अगर दूसरा <clears throat> Fasciola, Fasciola hepatica, sheep liver fluke कहते हैं, ये भी डाइजेनेटिक एनिमल है। प्राइमरी होस्ट यहां पर सीप हो गया और सेकेंडरी होस्ट स्नेल होता है बच्चों। इसमें फ्लैट वर्म, ये देखिए फाइलम एक निश्चित सीक्वेंस में है बच्चों। यहाँ पर ये दो phylum, these are the diploblastic phylum, ये केवल दो ही फाइलम डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, इसके नीचे के सारे एनिमल ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। Body made up of two germ layer. If gastrula are diploblastic, ये गैस्ट्रुला है और ये जो गैस्ट्रुला है ये ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गया, इसमें तीन जर्म लेयर होती हैं। Outer germ layer called ectoderm, middle germ layer called mesoderm, inner germ layer called endoderm. In case of gastrula this cavity is called archenteron. Gastrula की कैविटी को हमेशा आर्केंट्रॉन कहते हैं, कैंट्रॉन, जबकि ब्लास्टुला की कैविटी को ब्लास्टोसील कहते हैं। बच्चों एम्ब्रियोलॉजी का पार्ट है, बहुत ही बेसिक चीज है। स्पर्म और एग फ्यूज होते हैं तो जाइगोट बनता है, जाइगोट के बाद उसमें क्लीवेज की क्रिया होती है, मेनी सेल स्टेज बनता है, फर्स्ट मोरूला, फिर बनता है ब्लास्टुला, ब्लास्टुला के अंदर ब्लास्टोसील होती है, फिर सेल में मूवमेंट होता है, मॉर्फोजेनेटिक मूवमेंट कहते हैं उसको। तो फिर उसके बाद थ्री लेयर्ड स्ट्रक्चर बन जाता है, लेकिन ब्लास्टोसील डिसअपियर हो जाती है, उसकी जगह नई कैविटी बन जाती, नई कैविटी को कहते हैं आर्केंटॉन, और आर्केंटॉन की ओपनिंग को कहते हैं बच्चों blastopore. This one is blastopore, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। ब्लास्टोपोर के फ्यूचर के बेस पर सारे के सारे एनिमल दो टाइप के होते हैं, दो टाइप के animal, one is protostome, here is protostome, और दूसरा वर्ड है deuterostome, D U T E R O, deuterostome. Protostome में ब्लास्टोपोर से माउथ बनता है, ये जो ब्लास्टोपोर है इससे माउथ बनता है, बाकी बाद में एनस यहां पर से बन जाता है। <coughs> एनिमल किंगडम में 90% एनिमल प्रोटोस्टोम होते हैं, केवल ये जो, उम, इकाइनोडर्मेटा और कॉर्डेट वो ड्यूटेरोस्टोम होते हैं, और इकाइनोडर्मेटा से ऊपर सारे के सारे एनिमल प्रोटोस्टोम होते हैं। Deuterostome means blastopore form anus. अगर ब्लास्टोपोर से एनस बन गया और तो मतलब यहाँ पर से एनस बनेगा तो माउथ यहाँ पर बन जाएगा। इस टाइप के एनिमल को कहते हैं ड्यूटेरोस्टोम। तो deuterostome phylum Echinodermata and Chordata. तभी तो बच्चों इकाइनोडर्मेटा एडवांस, इकाइनोडर्मेटा को सबसे नीचे रखा गया है, जबकि इकाइनोडर्मेटा में हार्ट एंड हेड एब्सेंट होता है और इकाइनोडर्मेटा के सारे एनिमल समुद्र में मिलते हैं। इकाइनोडर्मेटा में रेडियल सिमेट्री मिलती है, रेडियल सिमेट्री मिलती है बच्चों यहाँ पर सिलेंटेट में। एनिमल किंगडम में केवल दो ही फाइलम है जिसमें रेडियल सिमेट्री मिलती है, one is, uh, coelenterate and second Echinodermata. जबकि अगर ये ड्यूटेरोस्टोम नहीं होते तो इकाइनोडर्म्स को सिलेंटेट के आसपास रखा जाता, लेकिन ये ड्यूटेरोस्टोम ये ज्यादा एडवांस कैरेक्टर है। पूछा जाता है व्हाट इज ड्यूटेरोस्टोम, आपको बताना है when blastopore forms anus and then other end develop into mouth, these animal are called deuterostome. और प्रोटोस्टोम के बारे में अगर पूछे, when blastopore forms mouth and later anus develop here, these animal are called protostome. यहां पर प्रोटोजोआ से लेकर के यहां पर मोलस्का तक सब ये प्रोटोस्टोम होते हैं। मोलस्का के बाद नेक्स्ट आता है इकाइनोडर्मेटा, वो ड्यूटेरोस्टोम होता है। तो बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब ये यहां से यहां तक के सारे एनिमल ये असिलोमेट होते हैं। बच्चों सीलोम, असीलोम, ये सब वर्ड आपको समझना है। किस टाइप से सीलोम, और जैसे यहां पर सीलोम हो गया, C O here is coelom. What is coelom? Coelom is the space present between alimentary canal and outer body wall. Coelom भोजन नली और बाहरी बॉडी वॉल के बीच में जो स्थान होता है, this one is called coelom. But coelom in animal kingdom three type of coelom are found. First one is acoelom, in which coelom is absent. Second pseudocoelom, P S E U D O, pseudocoelom, and third होता है here is true coelom, this one is true coelom. Acoelom, alimentary canal and outer body wall. Suppose कोई एनिमल है, इस टाइप से एनिमल है, हमने इसका ट्रांसफर सेक्शन कर दिया है। जब ट्रांसफर सेक्शन कर दिया तो इस टाइप से होगा, बिल्कुल बीच में भोजन नली होगी, बाहर की तरफ बॉडी वॉल, यहाँ पर, अ, खाली स्थान नहीं है, कोई टिश्यू भरा है। जब कोई टिश्यू भरा होता है तो इसको कहते हैं बच्चों acoelom. And this type of animal are called acoelomate animal. Acoelomate animal में space between outer body wall and alimentary canal is occupied by tissue, parenchymatous tissue. Acoelom animal first protozoa से लेकर के प्लेटीहेलमिन्थी तक ये सब असीलोम एनिमल होते हैं।
Pseudocoelom, when alimentary canal and outer body wall, here is blank space is present, this one is called pseudocoelom. Only one phylum Platyhelminthes के नीचे Aschelminthes में, this one is Aschelminthes. And third case true coelom, here is alimentary canal and outer body wall, this space is covered by here is mesoderm. इसके अंदर और बाहर की तरफ ये मीजोडर्म है। ये जो मीजोडर्म है तो ये जो खाली स्थान है, this one is called true coelom. When blank space और coelom is covered by mesoderm both from internally and externally, भीतर और बाहर से अगर मीजोडर्म का आवरण है तो उसको कहते हैं बच्चों ट्रू सीलोम। अगर मीजोडर्म नहीं है इसको कहते हैं स्यूडोसीलोम। मींस भोजन नली की दीवार एंडोडर्म से लाइंड होगी, आउटर बॉडी वॉल की दीवार एक्टोडर्म से लाइंड होगी, बीच में खाली स्थान है उसको कहते हैं स्यूडोसीलोम। जब भोजन नली और बाहरी बॉडी वॉल के बीच में कोई स्थान ही नहीं है उसको कहते हैं असीलोम। तो यहां से शुरू के चार फाइलम ये असीलोम हो गए और फिर इसके नीचे अगला फाइलम आता है एस्केहेलमिन्थीज, वो स्यूडोसीलोम होता है। फिर एस्केहेलमिन्थीज के नीचे फिर फाइलम आते हैं वो ट्रू सिलोमेट हो गए, ट्रू सिलोमेट। तो इस टाइप से यहां पर नाइन फाइलम जो आपने देखे नॉन कॉर्डेट के nine phylum, here is first is Protozoa, second Porifera, third Coelenterate and fourth here is Platyhelminthes, Platyhelminthes and fifth here is Aschelminthes, Aschelminthes, Ascaris होता है। Then six here is Annelida, then seventh Arthropoda, T H R O Arthropoda, then eighth here is Mollusca, then ninth here is Echinodermata, Echinodermata. These are the nine phylum of non-chordate. Non-chordate के नाइन फाइलम है। पर्टिकुलर सीक्वेंस है बच्चों इन फाइलम का, एक फाइलम उसके ऊपर नहीं हो सकता, जैसे हमने यहां पर बता दिया। ये चार फाइलम होते हैं असिलोमेट, C O E L O M A T. ये फाइलम होता है स्यूडोसिलोमेट, स्यूडोसिलोमेट।
और ये जो फाइलम है इसको कहते हैं बच्चों ट्रू सीलोमेट। सीलोमेट, इनमें सीलोम के चारों तरफ मेसोडर्म की कवरिंग होती है। फिर उसके बाद यहां पर जब हमने प्लेटीहेलमिन्थीस बताया था, flat worm, leaf like body, maximum animal are endoparasitic. अब एस्केहेलमिन्थीस, एस्केहेलमिन्थीस का बेस्ट एग्जांपल है here is Ascaris. Ascaris endoparasitic animal found in intestine, monogenetic animal, life cycle completes in one host. Ascaris इस टाइप से बॉडी हो गई बच्चों। फीमेल की बॉडी लॉन्ग होती है, मेल की बॉडी यहां से बेंड होती है, दूर से ही पता लग जाता है। दो पीनियल सीटी होते हैं। Here is mouth, this one is surrounded by three lips. यहां पर थ्री लिप्स होते हैं और लिप्स में important sensory organ, this one is amphid होता है, एम्फिड। ये हो गया male and this one is female. When both animal are identified externally, this character is called sexual dimorphism, लैंगिक द्विरूपता कहते हैं बच्चों। जब एनिमल को मेल और फीमेल को बाहर से ही पहचान लेते हैं कि ये मेल है या फीमेल है, इसको कहते हैं sexual dimorphism. Ascaris monogenetic animal है, life cycle complete in one host which is man. This one is commonly called round worm. Aschelminthes, Ascaris के बेस पर राउंड वर्म और प्लेटीहेलमिन्थीस फ्लैट वर्म हो गया। अब इसके बाद Annelida. Annelida, this one is ring like animal, annulus. देखो बच्चों, एनिमल के सेगमेंट मैच बॉक्स की तरह है, फ्लैट है, तो वो आर्थ्रोपोडा हो गया। आर्थ्रोपोडा के एनिमल में भी सेगमेंट होते हैं। एनिलिडा के एनिमल में इस टाइप से सेगमेंट होते हैं, रिंग लाइक सेगमेंट, जैसे खूब सारे अंगूठे को खड़ा कर दे, ये भी सेगमेंटेड हो गए, but these are ring like segment. Annelida. अब यहां पर ये फर्स्ट ट्रू सिलोमेट एनिमल है। फर्स्ट ट्रू सिलोमेट एनिमल यहां पर हो गया, इसलिए आर्थ्रोपोडा की पोजीशन आर्थ्रोपोडा से ऊपर है इसके पोजीशन। और ये यहां पर इसका best example here is earth worm. Earth worm, this one is Nereis, here is leech. कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी बच्चों एग्जाम में पूछा जा रहा है, जैसे पाँच छह साल हमें टीचिंग करते हुए हो गया, <clears throat> केवल जूलॉजी का पॉइंट होना चाहिए, कभी इसमें से पूछ लेते हैं आर्थ्रोपोडा के, यहाँ पर आर्थ्रोपोडा में एक एग्जाम्पल यहाँ पर होता है बच्चों प्रॉन। प्रॉन का क्वेश्चन पूछ लिया था एक बार एलटी के एग्जाम में कि प्रॉन की बॉडी में कितने सेगमेंट होते हैं, जबकि प्रॉन सिलेबस में नहीं था।
जनरली जनरल कैरेक्टर आपके सिलेबस में, इस समय भी आपके जो पीजीटी का एग्जाम है इसमें जनरल कैरेक्टर है सारे फाइलम के और कॉर्डेट के। इनके आगे पर्टिकुलर एनिमल नहीं है, जैसे पहले सिलेबस में हुआ करता था आर्थ्रोपोडा में कभी-कभी हाउस फ्लाई दे देते थे या कहीं कॉकरोच दे देते थे। यहाँ पर अब कोई पर्टिकुलर एनिमल नहीं है, खाली general character of non chordate के फाइलम और जनरल कैरेक्टर ऑफ कॉर्डेट के फाइलम। कॉर्डेट में कौन-कौन सी चीजें सिलेबस में वो सामने थोड़ा सा मेंशन है। Arthropoda seventh phylum, largest phylum of animal kingdom, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ Arthropoda. Arthro means jointed, poda means foot, joint footed animal. Arthropoda में one class here is Insecta, कीट वर्ग, this one is the largest class. कीट वर्ग सबसे बड़ा क्लास है, सबसे बड़ा वर्ग है। अब इस इंसेक्टा में एक ऑर्डर होता है बच्चों, this one is Coleoptera, Coleoptera जिसमें बीटल आते हैं, गोबर का कीड़ा होता है, उस टाइप के भौरे आते हैं। <clears throat> Coleoptera, this one is largest order, class Insecta largest class, phylum Arthropoda largest phylum. Arthro माने jointed, poda means foot, joint footed animal. Insecta, इसमें सारे इंसेक्ट आते हैं बच्चों, बहुत सारे इंसेक्ट जैसे आप जानते हैं बच्चों, जैसे मॉस्किटो के 57 स्पीसीज यहाँ पर है, हाउस फ्लाई की 4 स्पीसीज होगी, सिल्क वर्म की 7 स्पीसीज है। एक तो नंबर ऑफ स्पीसीज ज्यादा है और हर स्पीसीज में मेंबर की संख्या ज्यादा है। जैसे हाउस फ्लाई एक घर में 100 है तो ऐसे दूसरे घर में ज्यादा होंगे। मस्का नेबुला हो गया, बहुत सारे चार चार स्पीसीज इसमें है। फिर यहाँ पर मोलस्का, मोलस्का मीन्स होता है मोलेसेस, मोलेसेस मीन्स होता है बच्चों soft bodied, molasses, molasses means होता है here is soft bodied, D I E D, soft bodied animal. हालाँकि मोलेसेस सॉफ्ट बॉडीड एनिमल है, बॉडी तो सॉफ्ट होती है, जैसे यहाँ पर ऑक्टोपस हो गया, सीपिया हो गया, ये कुछ एग्जाम्पल हो गए। लेकिन कुछ एनिमल में यहाँ पर आउटर सेल मिलता है, जैसे सीपिया हो गया, बाहर कठोर सेल मिलता है, बाइवाल्व हो गया, this one is bivalve, bivalve, इसके अंदर फ्लैशी बॉडी है, ये बॉडी इस टाइप से दो सेल से घिरी होती है। इसका best example Unio, this one is Unio. ऐसी पाइला की बॉडी इस टाइप से होती है। यहां पर एप्पल स्नेल कहते हैं, एप्पल की तरह संरचना होती है।
ये यूनियो और भी फेमस है किसके बेस पर? पर्ल इंडस्ट्री के बेस पर। जैसे हम लोग मोती पहनते हैं, मोती उद्योग इसी यूनियो पर डिपेंड होता है। यहां पर इरिटेटिंग पार्टिकल जानबूझ के इसके सेल के अंदर डाल दिया जाता है, इरिटेट करता है पार्टिकल और इसके चारों तरफ सिक्रीशन हो जाता है और यही सिक्रीशन पर्ल का फॉर्मेशन करता है। फिर इस पर्ल को निकाल दिया जाता है, मार्केट में बेचा जाता है। तो बच्चों मोलस्क का मोलसेस से बना है, सॉफ्ट बॉडीड एनिमल है और इसके चारों तरफ सेल मिलता है। इस फाइलम का एक खास कैरेक्टर क्या है कि body in external shell they rotate anti clockwise. This character is called torsion, व्यावर्तन वर्ड है। शरीर का fleshy part as well as outer shell they rotate, इस टाइप से घूम जाते हैं। जैसे शंख है, मंदिरों में शंख जो यूज होता है वो बच्चों मोलस्का का, का ही प्रोडक्ट है, मोलस्का ग्रुप से बिलोंग करता है। एनिमल किंगडम में ऐसा कैरेक्टर किसी और ग्रुप में नहीं मिलता है जिसमें outer shell and inner fleshy mass rotate anti clockwise 180 degree. This character is called torsion. और इसी में पर्ल इंडस्ट्री डिपेंड करती है। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे ऑक्टोपस हो गया, सीपिया हो गया। ऑक्टोपस में 8 आर्म होती है, सीपिया में 10 आर्म होती है। ऑक्टोपस में, हम्म, इंक ग्लैंड होती है, कोई भी एनिमीज के खतरे का आभास होता तो इंक को छोड़ देता, पूरे सरफेस पे फैल जाती है, तो इसका दुश्मन इसको नहीं ढूंढ पाता, तब तक नीचे से भाग जाता है। तो बच्चों ये बहुत सारे कैरेक्टर मोलस्का में है। Father of pearl industry Mickey, Mikimoto, ये सब वर्ड यहाँ पर आपको रीड करने हैं। यूनियोपाइला यहाँ पर दो बेस्ट एग्जाम्पल है। फिर इकाइनोडर्मेटा, इकाइनो माने स्पाइन, डर्मेटा माने स्किन, स्किन में स्पाइन होते हैं बच्चों, इसलिए Echinodermata best example here is star fish having 5 arms. बाहर की तरफ ये स्पाइन लगे हुए हैं, यहाँ पर 5 आईज होती है। स्टार फिश में वाटर वेस्कुलर सिस्टम पाया जाता है। इकाइनोडर्मेटा में, अ, रेडियल सिमेट्री मिलती है। सिमेट्री वर्ड भी बच्चों आपको बताना है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट करेक्टर हैं। तो यहाँ पर इकाइनोडर्मेटा इस टाइप से ये 9 फाइलम बच्चों नॉन कॉर्डेट के, थोड़ा थोड़ा एग्जाम्पल, थोड़ा थोड़ा कैरेक्टर हमने बताया। फिर इसके बाद अगर हम कॉर्डेट की बारी करें, this one is chordate, here is chordate animal having 3 fundamental chordate character. Chordata में 3 कॉर्डेट के लक्षण होते हैं। शॉर्ट में here is notochord, this one is notochord, second here is nerve cord, then gill slit. Gill slit, 3 fundamental chordate character, notochord, nerve cord, gill slit. Chordate में केवल एक ही फाइलम, फाइलम कॉर्डेटा, जबकि नॉन कॉर्डेट में 9 फाइलम।
All the chordates, they are divided into two group. Here is one is protochordate, this one is protochordata. दूसरा होता है Euchordata, E U C H D A T A, Euchordata means true chordate. ये ट्रू कॉर्डेट हैं, C H O R D A T. और ये also called Acraniata, Craniata, और यहां पर इसको कहते हैं Craniata, Craniata. A means absent, Craniata means cranium, brain box absent होता है, क्रेनियम अब्सेंट है। इनमें हेड भी अब्सेंट होता है, हेड अब्सेंट है तो क्रेनियम अब्सेंट है। यहां पर क्रेनिएटा, इसमें हेड प्रेजेंट होता है इसलिए क्रेनिएटा कहते हैं। और हालांकि कॉर्डेट में है लेकिन कॉर्डेट के कैरेक्टर कम डेवलप होते हैं, so also called here is lower Chordata, इसको लोअर कॉर्डेटा भी कहते हैं। इसमें कॉर्डेट के कैरेक्टर ज्यादा डेवलप होते हैं, इसको कहा जाता है बच्चों higher Chordata. This one is higher Chordata, lower Chordata, higher Chordata, Protochordata, primitive Chordata, less develop Chordata, Acraniata, because A means absent, Craniata means brain box, brain box absent है। इसके तीन सब फाइलम होते हैं। Here is three sub phylum, तीन sub phylum. First Hemichordata, Hemichordata, half chordate. Best example this one is Balanoglossus, hemichordate का member. Second Urochordata, U R O C H O R D A T, Urochordata. Urochordata means, uro means tail, chordata means notochord. इन जंतुओं के टैडपोल की पूंछ में नोटोकॉर्ड होती है। Here is Herdmania, this one is Herdmania. And third Cephalochordata, C P H A L O, Cephalochordata. Here is Amphioxus, Amphioxus इस जंतु के दो जूलॉजिकल नेम है, एक एम्फिऑक्सिस कहते हैं, one is and second Branchio, Branchiostoma, Branchiostoma Amphioxus का ही है। तीन लोअर कॉर्डेट हो गए बच्चों, इसमें ये लक्षण मिलते हैं इसलिए इनको लोअर कॉर्डेट। जैसे बेलेनोग्लोसस की बॉडी इस टाइप से हो गई, प्रोबोसिस होता है, देन कॉलर होता है, देन ट्रंक होता है। एक तरफ से देखें तो नॉन कॉर्डेट के एनिलिडा या आर, उम, एनिलिडा के समान ये एनिमल है, बिल्कुल वर्म लाइक है, ना इसमें हड्डी होती है, ना, ना एंडोस्केलेटन है, ना एक्सोस्केलेटन है, ना कोई सिस्टम है, फिर भी कॉर्डेट में डाला गया है क्योंकि यहाँ पर इसमें छोटी सी नोटोकॉर्ड होती है, लेकिन बहुत दिनों तक वो नोटोकॉर्ड के बेस पर इसको कॉर्डेट में डाला गया। अब साइंटिस्ट ने ये बोला कि this one is not a true notochord, तो फिर इसको नॉन कॉर्डेट में डाल दिया। बहुत से आप नॉन कॉर्डेट की बुक देखेंगे तो लास्ट इकाइनोडर्मेटा के बाद नेक्स्ट फाइलम आता है हेमिकॉर्डेटा। तो यहाँ पर अगर नेट में भी देखें आप क्लासिफिकेशन ऑफ कॉर्डेट, तो किसी किसी साइट में केवल दो ही सब फाइलम दिखाई देंगे, यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा। किसी किसी साइट में तीन सब फाइलम, हेमिकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा। तो बच्चों इसकी पोजीशन क्लियर नहीं है, अधिकतर तो कॉर्डेट में स्टडी करते हैं, लेकिन इसको नॉन कॉर्डेट में भी रखा गया। कभी आपने अगर बीएससी वगैरह में देखा होगा, नॉन कॉर्डेट की बुक अगर पढ़ी होगी तो इकाइनोडर्मेटा के बाद हेमिकॉर्डेटा अगला फाइलम रखा जाता है। हर्डमानिया की बॉडी देखें तो इस टाइप से बच्चों ये एट्रियल अपर्चर, ब्रैंकियल अपर्चर, ये बॉडी प्रॉपर हो गया और फिर ये इसका फुट होता है। इस टाइप से हर्डमानिया की बॉडी है। स्थिर एनिमल है, नोटोकॉर्ड नहीं है, फिर भी कॉर्डेटा में रखा गया क्योंकि इसका जो टैडपोल लार्वा है, ये जो टैडपोल लार्वा है इसके टेल में नोटोकॉर्ड होती है, इसीलिए वर्ड यूरो आ गया। यूरो माने टेल, कॉर्डेटा मीन्स नोटोकॉर्ड। इसके टैडपोल के टेल में नोटोकॉर्ड, इसके टेल में नोटोकॉर्ड नहीं, यूरो माने टेल, कॉर्डेटा मीन्स नोटोकॉर्ड, इसकी टेल में नोटोकॉर्ड होती है। Herdmania common name sea squirt कहते हैं और ये स्थिर एनिमल है, adult animal, but larva are free swimming. Hemichordate में बेल्नोग्लोसस, इसको टंग वर्म कहते हैं, दूसरा नाम एकॉर्न वर्म, क्योंकि इसका जो प्रोबोसिस है, this one is proboscis, here is proboscis, second collar and then trunk, तीन भाग होते हैं इसके। ये जो प्रोबोसिस है ये ऑक्स टंग की तरह है, इसलिए टंग वर्म। दूसरा acorn worm, fruit of oak, proboscis is like fruit of oak, so called, this one is tongue worm और acorn worm. दो कॉमन नाम है, acorn worm and second tongue worm. Tongue worm. Herdmania commonly called sea squirt, S Q U I R T. कभी अगर इसको दुश्मन का आभास होता है, खतरे का आभास होता है, तो बच्चों ये जो इससे पानी की दो तेज पिचकारियां निकालता है, इसलिए इसको सी स्क्वर्ट कहा गया है। सिफेलोकॉर्डेटा, सिफेलो माने हेड, कॉर्डेटा मीन्स नोटोकॉर्ड। इस जंतु के यहां पर अगर ये इसका हेड है तो यहां हेड तक नोटोकॉर्ड एक्सटेंड कर जाती है। नॉर्मली नोटोकॉर्ड Started from neck region up to tail region, लेकिन इसमें नोटोकॉर्ड यहाँ नेक से हेड तक एंटर कर गई। एनिमल किंगडम में एकमात्र ऐसा जंतु है जिसमें नोटोकॉर्ड हेड तक एंटर कर जाती है। जब नोटोकॉर्ड नॉर्मली यहाँ तक होनी चाहिए, टेल, अ, यहाँ तक, तो यहाँ पर हेड तक एंटर कर गई, इसलिए इसको उसका नाम सिफेलो रखा गया। सिफेलो मीन्स होता है बच्चों हेड, कॉर्डेटा मीन्स होता है notochord. When notochord extend in head region, so called cephalochordata. Best example amphioxus और ब्रैंकियोस्टोमा। इसका कॉमन नाम lancet, L A N C E T, lancet और L A N C E, lancelet, ये वर्ड लेंसेट, लेंसेट मीन्स होता है when the body is lens like, transparent, centre part thicker, periphery thin, transparent body. इसकी बॉडी भी बच्चों ट्रांसपेरेंट होती है, सारे इंटरनल ऑर्गन बाहर की तरफ दिखाई देते हैं, बीच का पोर्शन ये मोटा होता है, बाकी बाहर चारों तरफ परिधि का पार्ट पतला होता है और सारे इंटरनल ऑर्गन बाहर से दिखते हैं, इसलिए कॉमन नाम लेंसेट और लेंसलेट हो गया। तो बच्चों तीन सब फाइलम प्रोटोकॉर्डेट के, also called Acraniata because brain box absent, also called lower chordate. Lower chordate के तीन सब फाइलम, तीन सब फाइलम में Hemichordata, hemi means half notochord, half तो नहीं होती है, small notochord is present in anterior part of the body, इसलिए Hemichordata. Urochordata, in these animal notochord is present in the tail of tadpole larva. Third, Cephalochordata, in these animal notochord extend in head region. Suppose यहाँ से यहाँ तक नेक हो गया, बाकी बॉडी ये हेड रीजन है, क्योंकि इसमें ब्रेन बॉक्स नहीं है इसलिए बच्चों हेड वेल डेवलप नहीं होता, इसलिए अक्रिनेटा कहते हैं। इन सारे एनिमल में देखिए कोई हेड वेल डेवलप नहीं है, क्योंकि ब्रेन बॉक्स ही नहीं है, तो ब्रेन बॉक्स तब होगा जब हेड वेल डेवलप होगा। तो यहाँ पर ये तो हो गया बच्चों लोअर कॉर्डेट, प्रोटोकॉर्डेट। अब urochordate, true Chordata, Craniata, higher Chordata, U, urochordate में ट्रू कॉर्डेट, ट्रू कॉर्डेट में Craniata, cranium present, head present which contain cranium, another name higher chordate. अब यहाँ पर यू कॉर्डेट की बात करें, this one is Urochordata, Urochordata, इसमें एक सब फाइलम, वन सब फाइलम, एक सब फाइलम आता है, इसको कहते हैं वर्टिब्रेटा। अब देखिए कितना इंपॉर्टेंट वर्ड है बच्चों। अब यहां पर वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट है, here is vertebral column present.
तभी तो कॉर्डेट के जनरल कैरेक्टर में बोलते हैं नोटोकॉर्ड और backbone present. Notochord word protochordate के लिए यूज होता है और बैकबोन वर्ड वर्टिब्रेटा के लिए यूज होता है। वर्टिब्रल कॉलम, इसी को दूसरा दूसरा नाम है, दिस वन इज बैकबोन, रीढ़ की हड्डी वर्टिब्रेटा में होती है। अब देखिए बच्चों, सारे कॉर्डेट वर्टिब्रेट नहीं होते, लेकिन यहां पर वर्टिब्रेट कॉर्डेट होते हैं। ये वर्ड समझना है। कोई पूछे कि कॉर्डेट और वर्टिब्रेटा में क्या अंतर है, आपको क्लियर करना है। कॉर्डेट में प्रोटोकॉर्डेट वाले जंतु भी आते हैं, बैकबोन वाले जंतु भी। जो बैकबोन वाले जंतु होते हैं उनको वर्टिब्रेटा कहते हैं। तो सारे वर्टिब्रेटा कॉर्डेट नहीं होंगे, सारे वर्टिब्रेटा कॉर्डेट हो सकते हैं। <clears throat> कॉर्डेट बड़ा है, वर्टिब्रेटा छोटा है। वर्टिब्रेट को दो ग्रुप में बांटा गया है। One is Agnatha, N A T H A, Agnatha means होता है जॉज अब्सेंट, जबड़े जब अब्सेंट होते हैं। दूसरा वर्ड आता है Gnathostomata, G N A T H O, Gnathostomata, इसको कहते हैं जॉज प्रेजेंट, इसमें जबड़े उपस्थित होते हैं। जॉज अब्सेंट, अग्नेथा। अग्नेथा में अब बच्चों यहां पर क्लास आ जाती है, क्लासेस। फर्स्ट है ऑस्ट्रेकोडर्मी, ऑस्ट्रेकोडर्मी। सेकंड क्लास साइक्लोस्टोमेटा, साइक्लोस्टोमेटा। इसके अधिकतर एनिमल तो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड नहीं है, जबकि साइक्लोस्टोमेटा इंपॉर्टेंट है। This one is called round mouth animal, M O U T H E D, गोल मुंह वाले जंतु, राउंड माउथ, साइक्लो माने राउंडेड, स्टोमेटा मीन्स होता है माउथ, राउंड माउथ एनिमल। कभी कभी पूछा जाता है जॉलेस वर्टिब्रेट कौन सा है, एग्जाम्पल उसके भी दिए रहते हैं, एक आध इसका दिया रहता है जो राइट वाला है। वर्टिब्रेट भी है लेकिन जॉलेस है, जबड़े नहीं है। कहने का मतलब इसका best example here is Petromyzon, Petromyzon. दूसरा होता है मिक्सिन, पेट्रोमाइजन मिक्सिन। पेट्रोमाइजन को कहते हैं बच्चों lamprey, L A M P R E Y. Myxine को कहते हैं बच्चों हैग फिश। ट्रू फिश नहीं है, ट्रू फिश तो आगे फिशेस में आएगी। हैग फिश जैसे सिल्वर फिश लेपिज्मा होता है, किताबी कीड़ा कहते हैं, ऐसी जेली फिश ऑरिलिया हो गया।
स्टारफिश, ऐसे स्टारफिश, सितारा मछली, एस्टेरियस, वो सब फॉल्स फिश हैं, not a true fish. Hag fish, Myxine, Petromyzon, lamprey, ये दोनों बच्चों वर्ट-, वर्टिब्रेट भी हैं लेकिन जबड़ा विहीन वर्टिब्रेट है। और नेथोस्टोमेटा में दो सुपर क्लास हो गई। Here is super class, first super class Pisces, second super class here is Tetrapoda, four footed animal, Pisces और टेट्रापोडा। टेट्रापोडा मीन्स होता है फोर फुट, चार पैर हो गए। अब इनको दो सुपर क्लास क्यों करा बच्चों? दो सुपर क्लास इसलिए किया क्योंकि फिशेस के अधिकतर एनिमल पानी में रहते हैं, केवल खाली लंग फिश वो दलदल में रहती है। लंग फिश के केवल तीन ही जीनस तीन कॉन्टिनेंट में है, लेपिडोसायरन, प्रोटोप्टेरस और <clears throat> एक अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका में। लेपिडोसायरन, प्रोटोप्टेरस और एक और है। ओनली थ्री जीनस हैं, three genus are live in world. किसके? लंग फिश के। इनको कहते हैं फेफड़े वाली फिश। हाँ, तीन fish. First Protopterus, Protopterus, this one is Lepidosiren, Neoceratodus, Neoceratodus. तीन बच्चों लंग फिश हैं, पूरे वर्ल्ड में जीवित हैं। अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, तीन जगह मिलती है। जो पूरे वर्ल्ड में अलग-अलग जगह मिलती हैं उसको कहते हैं बच्चों डिसकंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन, असतत वितरण। फिशेस और टेट्रापोड को अलग क्यों करा? फिशेस पानी में रहती हैं, टेट्रापोड पानी और स्थल दोनों में रहते हैं। फिशेस का रिस्पिरेटरी ऑर्गन गिल्स होता है, इनका रिस्पिरेटरी ऑर्गन लंग्स होता है। फिशेस के शरीर पर स्केल होते हैं, यहाँ पर हेयर भी हो सकते हैं, स्केल भी हो सकते हैं। इसका लोकोमोटरी ऑर्गन फिन होता है, इनका लोकोमोटरी ऑर्गन लिम्ब होते हैं, इसलिए दो अलग ग्रुप बना दिए। यहां पर नेथोस्टोमेटा के दो सुपर क्लास बना दिए। अब टेट्रापोडा, इसके फोर क्लासेस होती है, फोर क्लासेस वर्ड ध्यान रखना है। Number one here is Amphibia, Amphibia, second here is Reptilia, third here is Aves, पक्षी वर्ग, फोर्थ मैमल्स, स्तनधारी वर्ग, दिस वन इज मैमल्स। ये बच्चों टोटल क्लासिफिकेशन है कॉर्डेट का।
Gnathostomata, jaws present, two super class Pisces and Tetrapoda. Tetrapoda के चार class Amphibia, Reptilia, birds, mammals. यहां पर ये दो ग्रुप जो है पक्षी वर्ग और स्तनधारी वर्ग, ये इसमें फोर चैम्बर्ड हेयर मिलता है, चार चैम्बर का हार्ट मिलता है। हालांकि बच्चों रेप्टाइल में, क्रोकोडाइल में भी फोर चैम्बर्ड हार्ट मिलता है, लेकिन रेप्टाइल का क्रोकोडाइल कोल्ड ब्लडेड है, केवल दो ग्रुप वार्म ब्लडेड है। पूरे एनिमल किंगडम में birds and mammals are warm blooded, their body temperature remain constant and not affected by environmental temperature. इनके शरीर का तापमान स्थिर रहता है, वातावरण के तापमान से कोई फर्क नहीं पड़ता। <clears throat> क्यों बच्चों? क्योंकि इनके हार्ट में प्योर और इम्प्योर ब्लड की मिक्सिंग नहीं होती। यही बच्चों वार्म ब्लडेड के कारण होता है। हार्ट में दो auricle and then two ventricle, यहां पर शुद्ध ब्लड है और यहां पर अशुद्ध ब्लड है, मिक्सिंग नहीं होती है। बाकी सारे जंतुओं में ब्लड की मिक्सिंग हो जाती है, केवल बर्ड्स और मैमल्स में शुद्ध और अशुद्ध ब्लड की मिक्सिंग नहीं होती है। जब मिक्सिंग नहीं होती है उसको कहते हैं बच्चों डबल सर्कुलेशन, दोहरा परिसंचरण। थोड़ा सा अगर देखें, हमारा राइट साइड ये है तो राइट ऑरिकल ये होता है, ये लेफ्ट ऑरिकल, लेफ्ट ऑरिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल, ये राइट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है बॉडी को, बॉडी से दोबारा से राइट ऑरिकल में, राइट ऑरिकल से राइट वेंट्रिकल में, फिर यहां पर जाता है बच्चों लंग्स में, लंग्स से फिर लेफ्ट ऑरिकल में, लेफ्ट ऑरिकल से ये, ये सर्कुलेशन है इसका। इस तरीके से तो यहां पर pure and impure blood remain separate, so called double circulation, and in body blood moves two time in the heart. शरीर में रुधिर को आने के लिए हार्ट में दो राउंड मारने पड़ते हैं, उसको भी डबल सर्कुलेशन कहते हैं। और इस डबल सर्कुलेशन के कारण ये दोनों ग्रुप ये वार्म ब्लडेड हो गए, होम्योथर्मिक हो गए, वार्म ब्लडेड वाले। दो टाइप के एनिमल होते हैं on the base of temperature, एक होम्योथर्मिक एनिमल, एक poikilothermic animal. Warm blooded animal and cold blooded animal. ये दोनों ग्रुप वार्म ब्लडेड है। इसके ऊपर सारे पूरे एनिमल किंगडम में सारे एनिमल बच्चों कोल्ड ब्लडेड होते हैं। कोल्ड ब्लडेड के लिए वर्ड यूज होता है P O I K I L O, poikilothermic. Poikilothermic word use हो रहा है, इसको कहते हैं cold blooded. This one is cold blooded animal.
Body temperature remain changes according to environmental temperature. Body temperature में वातावरण के तापमान का फर्क पड़ता है, लेकिन वार्म ब्लडेड में body temperature is not affected by change in environmental temperature. शरीर के तापमान में वातावरण के तापमान का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। दो ग्रुप हो गए। <clears throat> यहाँ पर फिशेस में टू चैम्बर्ड हार्ट मिलता है और लंग फिश में थ्री चैम्बर्ड हार्ट मिलता है। ये ध्यान रखना है। सारे फिशेस में two chambered heart, but in case of lung fish तीन, Protopterus, Lepidosiren, Neoceratodus, three chambered heart. And here is amphibia. Amphibia में three chambered heart, two auricle and one ventricle. Reptilia three chambered as well as four chambered heart. Birds and mammal they are four chambered heart. इस तरीके से देखिए बच्चों, बर्ड्स इसके ऊपर नहीं जा सकता, रेप्टिलिया इसके नीचे नहीं आ सकता, एम्फीबिया रेप्टिलिया के नीचे नहीं आ सकता, रेप्टिलिया एम्फीबिया के ऊपर नहीं आ सकता, फिशेस की पोजीशन यहां पर नहीं हो सकती है। हार्ट के डेवलपमेंट के बेस पर यहां पर दो या तीन चैम्बर का, यहां पर तीन चैम्बर का, यहां पर तीन या चार चैम्बर का, यहां पर चार चैम्बर का। और मैमल्स की पोजीशन सबसे नीचे क्यों है? क्योंकि मैमल्स के एनिमल तीनों हैबिटेट में रहते हैं, एयर में भी, वाटर में भी, लैंड में भी। एयर में रहने वाले एनिमल लाइक बैट, चिरोप्टेरा कहते हैं। वाटर में रहने वाले एनिमल लाइक वेल, और लैंड में एनिमल हम लोग जैसे हो गए मैन, काउ वगैरह। इसलिए मैमल्स ज्यादा एडवांस हो गया। और दूसरा, मैमल्स की क्रेनियल कैपेसिटी और जंतुओं की तुलना में ज्यादा होती है, रीजनिंग पावर ज्यादा होती है, सोचने समझने की पावर ज्यादा होती है, डेवलपमेंट की पावर ज्यादा होती है। मैमल्स इज इंटेलिजेंट एनिमल। हम लोग भी बच्चों एनिमल हैं, लेकिन हम सब जैसे एनिमल हैं, केवल हमारी क्रेनियल कैपेसिटी ज्यादा है, सोचने समझने की क्षमता ज्यादा है, डिस्कवरी करने के, इन्वेंशन करने की क्षमता ज्यादा है, इसलिए मैमल की पोजीशन सबसे नीचे रखी गई है और बाकी एनिमल ऊपर की तरफ हो गए। तो बच्चों इस तरीके से पूरा क्लासिफिकेशन, सबसे पहला चैप्टर ही वही होता है एनिमल का क्लासिफिकेशन, नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट को मिक्स करके वो बच्चों दो पन्ने में क्लासिफिकेशन आता है। सबसे पहले तो वो क्लियर रखना है। जब भी आपको पेन और खाली कागज मिलता है, वर्गीकरण का फ्लो चार्ट आपको बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपको तभी पोजीशन पता लगेगा कि मैमल्स कहाँ पर है, रेप्टाइल कहाँ पर है, इकाइनोडर्मेटा कहाँ पर है, प्लेटीहेलमिन्थीस कहाँ पर है।
जब क्लासिफिकेशन शुरू हो जाएगा तो फिर उसके बाद नॉन कॉर्डेट के एक एक फाइलम, एक एक करेक्टर करेक्टर करने हैं आपको खाली। अगर आप सिलेबस में देखें तो उसमें नॉन कॉर्डेट के सारे फाइलम ध्यान रखें और कॉर्डेट में इतनी सारी चीजें, वहां पर भी कॉर्डेट में भी सभी चीजें लगभग दे रखी उन्होंने। हेमी कॉर्डेट, यूरो, सिफेलोकॉर्डेट, साइक्लोस्टोमेटा दे रखा है, ये वर्ड नहीं है उसमें। और वैसे ही एम्फीबिया, रेप्टिलिया, बर्ड्स, मैमल सारे वर्ड दे रखे हैं। कोई पर्टिकुलर एनिमल की स्टडी नहीं करनी, खाली जनरल करेक्टर और स्पेसिफिक पॉइंट ध्यान रखने हैं। अब जैसे फिशेस के जनरल करेक्टर में बहुत सारी चीजें हैं, कौन कौन से मॉडिफिकेशन, लंग फिश कौन सा है, कौन इंपॉर्टेंस ऑफ फिशेस क्या है, हार्मफुल फिशेस कौन सी हैं और फिशेस से क्या क्या यूज हो सकते हैं, वो सब चीजें यहाँ पर आपको करनी है। इसी टाइप से एम्फीबिया, रेप्टिलिया, बर्ड्स, मैमल सब आपको करने हैं। क्लियर हो गया बच्चों? चलो आज इतना ही करते हैं। आज फर्स्ट डे था, कल से हम क्लासिफिकेशन वाला टॉपिक स्टार्ट करके फिर प्रोटोजोआ वगैरह स्टार्ट करते हैं।